This is your educator Mansi Gupta. Welcome to Ready for Study. आज हम क्लास टेंथ की सोशल साइंस यानी कि एसएसटी की वर्कशीट करने जा रहे हैं। ये आपकी एसएसटी वर्कशीट नंबर 85 है और इसकी डेट है 11 फरवरी 2022। ठीक है, तो आपको पता है हमने आपका अभी रिसेंट में सिविक्स की बुक का चैप्टर स्टार्ट किया है आउटकम्स ऑफ द डेमोक्रेसी। तो उसमें हम क्या पढ़ चुके हैं, हम पढ़ चुके हैं कि कैसे जो डेमोक्रेसी है वो एक बहुत अच्छी गवर्नमेंट होती है, ठीक है, और कैसे ये अलग अलग पॉलिसीज़ को लेकर आती है, लोगों की डिग्निटी के लिए काम करती है। आज हम बात करेंगे जो डेमोक्रेसी होती है वो कैसे उसके पॉलिटिकल आउटकम क्या क्या होते हैं, मतलब वो राजनीतिक तौर पे यानी कि पॉलिटिकली वो कैसे एक अच्छी गवर्नमेंट होती है। तो सबसे पहली बात, वो एक अकाउंटेबल गवर्नमेंट होती है। अकाउंटेबल गवर्नमेंट का मतलब होता है जवाबदेही सरकार, यानी कि वो जनता के प्रति जवाबदेही होती है। अगर वो कोई गलत काम करेगी तो उसको जनता जब भी क्वेश्चन करेगी तो जनता को जवाब देना पड़ेगा, तो उसको बोलते हैं accountable government. Response responsive government, responsive मतलब कोई भी अगर कोई क्वेरी पूछी जाती है आपको तो आपको जवाब देना पड़ेगा, रिस्पॉन्स देना पड़ेगा, क्योंकि आप जनता के लिए काम कर रहे हैं तो जनता के पास पूरा पूरा अधिकार है कि वो आपसे क्वेश्चन कर सकती है। ठीक है, लेजिटिमेट गवर्नमेंट, लेजिटिमेट गवर्नमेंट ये ऐसी गवर्नमेंट है जो संविधान यानी कि कानूनों के दायरे में रहकर काम करती है। ठीक है, लेजिटिमेट है पूरी तरीके से जो है हम इसको जस्टिफाई गवर्नमेंट के तौर पर ठहरा सकते हैं। तो ये हो गई आपकी पॉलिटिकल आउटकम ऑफ डेमोक्रेसी। अगर हम बात करें कि इकोनॉमिकली ये गवर्नमेंट काफ़ी अच्छी कैसे है, इकोनॉमिक आउटकम क्या है डेमोक्रेसी की, तो वो देखिए economic growth and development. Government जो है वो पूरी पूरी तरीके से रिस्पॉन्सिबल होती है एक कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए। तो अगर इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं हो रही है तो लोग क्वेश्चन कर सकते हैं। तो इकोनॉमिक ग्रोथ जो है डेमोक्रेसी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आउटकम है। Reduction of inequality and the poverty. अब जब गवर्नमेंट इकोनॉमिकली इकोनॉमिक वेलफेयर के लिए काम कर रही है डेमोक्रेसी में, तो गवर्नमेंट का ये भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, डेमोक्रेसी की ये भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो पॉवर्टी को इरेडिकेट करें सोसाइटी से। ठीक है, और अगर हम बात करें सोशल आउटकम की, दो हमने इकोनॉमिकल पढ़ लिए, तीन हमने पॉलिटिकल आउटकम पढ़ लिए, अब हम दो पढ़ेंगे सोशल आउटकम क्या होते हैं। तो accommodative of the social diversity, यानी कि एक देश में जितनी भी डाइवर्सिटी है वो सबको मिलाकर गवर्नमेंट काम करती है डेमोक्रेसी। ठीक है, डेमोक्रेसी में ऐसा तो नहीं होता ना कि जो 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 ज़्यादा होते हैं नंबर्स में, है ना, उसको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है, ऐसा तो नहीं है। जो रेयर होते हैं, जिनकी कम संख्या होती है, उनको भी तो प्रॉपर जो है पार्टिसिपेशन अलाउड होता है ना पॉलिटिक्स में। तो सेम वही चीज़ है कि जो डेमोक्रेसी होती है वो डाइवर्सिटी की रिस्पेक्ट करती है और डाइवर्सिटी को कंट्री के अंदर बनाए रखती है। ठीक है, लोगों की डिग्निटी की और फ्रीडम, इंडिविजुअल फ्रीडम जो है उसका भी ये रिस्पेक्ट करती है। ठीक है, तो आपके यहाँ पे दो क्वेश्चन दिए हुए हैं। Write a short note on the social outcome of the democracy, तो उसका आंसर देखिए ये रहे आपके दोनों क्वेश्चन। इसको आप इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको काम करने में आसानी हो।
ठीक, ले लिया होगा ना आपने। चलो क्वेश्चन नंबर वन है आपका, the social outcome of the democracy are. Social outcome क्या है? देखो, the majority always need to work with the minority so that government function to represent the general view. जो गवर्नमेंट है उसको कुछ इस तरीके से काम करना चाहिए कि जो माइनर लोग हैं वो भी गवर्नमेंट में अपने आप को रिप्रेजेंट कर सकें, ठीक है। Democracy has succeed in ensuring the dignity and the freedom of its citizen. अब क्योंकि सोशल आउटकम में Democracy का क्या सकता है कि सोशली तौर पे इसका एक फ़ायदा ये हुआ है कि अब लोग जो है यहाँ पे अपने देश में डिग्निटी और फ्रीडम के साथ रहते हैं, ठीक है। Because of the democracy, democracy की वजह से women can could be able to wage a struggle for staking their claim to equality. जो वुमेन्स हैं उनको भी इक्वल काम के लिए इक्वल वेजेस मिलते हैं, वेजेस मतलब वेतन, ठीक है, सैलरी मिलती है इक्वली। और कास्ट बेस्ड जो इनइक्वालिटी है उसको ये अबॉलिश कर चुकी है। कौन अबॉलिश कर चुकी है? Democracy अपनी सोसाइटी से अबॉलिश कर चुकी है, इरेडिकेट कर चुकी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है how democracy establish an accountable government. Accountable government मतलब जवाबदेही, जिम्मेदार गवर्नमेंट जो है वो कैसे बनाती है, Democracy किस तरीके से एक जिम्मेदार गवर्नमेंट बनाती है। तो देखो Democracy जो है वो प्रोड्यूस करती है एक अकाउंटेबल गवर्नमेंट because, क्योंकि it provide regular free and fair election. Democracy में क्या होता है भाई, रेगुलर एक निश्चित डायरेक्शन, निश्चित अंतराल में क्या होता है, इलेक्शन होते हैं। क्यों होते हैं? ताकि लोगों को अपनी प्रेजेंट गवर्नमेंट पसंद नहीं है तो नेक्स्ट इलेक्शन में उसको चेंज कर सके। तो इस तरीके से जो सरकार जो है वो जवाबदेही बनती है कि भाई हमें अच्छा काम कर रहा है वरना लोग हमारे को हटा देंगे। तो जिम्मेदारी, इसके ऊपर एक प्रेशर आता है कि हाँ भाई अगले बार मेरे को हटा देंगे। तो इस तरीके से जिम्मेदारी, इस तरीके से अकाउंटेबल गवर्नमेंट बनती है। गवर्नमेंट Democracy जो है वो गवर्नमेंट को अकाउंटेबल बनाती है, ठीक है। Democracy is follow a constitution. अब जो Democracy के थ्रू गवर्नमेंट बनती है वो कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करती है, इसलिए वो क्या होती है, एक लेजिटिमेट गवर्नमेंट होती है क्योंकि वो संविधान के अकॉर्डिंग बनी है। The law of the country are applicable to everyone. और एक डेमोक्रेटिक कंट्री में क्या होता है, चाहे कोई भी पर्सन हो सबके ऊपर इक्वली कोई भी लॉ जो है वो एप्लीकेबल होगा। ऐसा नहीं कि कोई अमीर है तो उसके ऊपर उसके, उसके लिए अच्छे से काम हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। गवर्नमेंट मेंबर हो और चाहे नॉर्मल बंदा हो, सबके लिए कानून एक ही रहता है। Citizen can approach the judiciary if the government has taken any action with which are counter productive to the wellbeing of the citizen. और जो लोग हैं वो जुडिशरी में यानी कि अदालतों का सहारा ले सकते हैं अगर उन्हें लगता है कि सरकार उनके फेवर में काम नहीं कर रही है तो। तो ये सब चीज़ें मिलकर क्या है, सरकार को इतना रिस्पॉन्सिबल, इतना अकाउंटेबल, इतना जिम्मेदार बना देती हैं कि वो सरकार लोगों के अकॉर्डिंग ही काम करती है। तो एक तरीके से कह सकते हैं कि गवर्नमेंट, जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है वो इसलिए बहुत बेस्ट होती है, ठीक है। तो बस आपकी जो आज की वर्कशीट वो इतनी थी। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे को भी मोटिवेशन मिलता रहे आपके लिए न्यू न्यू वीडियो लेकर आने का, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। Thanks for watching my video.